भानेगांव की ओर से कोयले की राख भरकर पारशिवनी शहर की ओर आ रहा ट्रक सोनेगांव फाटा के पास रास्ते में पलटने से ट्रक कंडक्टर जान बचाने के प्रयास में टैंक के नीचे आने से कंडक्टर सिल्लेवाड़ा निवासी घनश्याम पतिराम वरखड़े उम्र चौंतीस साल सावनेर की घटनास्थल पर ही मौत हो गई।
वहीं रास्ते से गुजरते दो वाहनों की ट्रक से भिड़ंत होने से दोनों वाहन सवार गंभीर रूप से घायल होने की घटना सोमवार की दोपहर को हुई। प्राप्त जानकारी के अनुसार भानेगांव की ओर से बड़ी तेज गति से पारशिवनी शहर की ओर आ रहे ट्रक क्रमांक M H forty N five two three four में कोयले की राख भरकर आ रहा था। वहीं सोनेगांव फाटा के पास ट्रक चालक का ट्रक से नियंत्रण छूटने की वजह से ट्रक रास्ते के वाहन चालकों से टकराते हुए पलट गया, जिसमें ट्रक कंडक्टर जान बचाने के लिए ट्रक से छलांग लगाते हुए ट्रक के नीचे आने से उसकी घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं रास्ते से आ रहे मोटरसाइकिल क्रमांक M H forty H six four six one वाहन चालक और एक्टिवा स्कूटर वाहन चालक M H forty A B five seven five zero को इस घटना में गंभीर चोट आने से घायल हुए, जहां वहां के स्थानिक नागरिकों ने तुरंत घायलों को नजदीकी अस्पताल पहुंचाया, जहां दोनों घायलों की हालत नाजुक बताई जा रही है। वहीं ट्रक चालक ट्रक छोड़कर घटनास्थल से फरार हो गया था। इस घटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस विभाग को दी गई। तुरंत Parshivni police head constable Ravi Chaudhary, APC Shyam Pokale और पुलिस सहकारी घटनास्थल पर पहुंचकर मृत कंडक्टर को ट्रक के नीचे से निकालकर पारशिवनी अस्पताल लाया, जहां डॉक्टरों ने जांच करने पर घनश्याम की मौत होने की पुष्टि की। वहीं देर शाम मृतक का पोस्टमार्टम किया गया। परिजनों को पोस्टमार्टम पश्चात शव सुपुर्द किया गया। ट्रक चालक के खिलाफ पारशिवनी पुलिस में मामला दर्ज किया गया है। घटना की आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। इस मार्ग से रात दिन कोयला, रेत, राख, खनिज बड़े पैमाने पर ट्रक में लाद कर आवागमन करते हैं, जहां ट्रकों में ओवरलोड कोयला, राख, रेती भरकर ट्रक गुजरते रहते हैं। यातायात पुलिस होने के बावजूद ओवरलोड ट्रक रास्ते से बड़ी तेज गति से चलते हैं, जिससे इस रास्ते पर आए दिन दुर्घटनाएं होती रहती हैं। फिर भी संबंधित विभाग के आला अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं देने से जानलेवा दुर्घटनाएं होने की घटनाएं आम बात हो गई है। संबंधित विभाग इस ओवरलोड ट्रकों पर कार्रवाई नहीं करने से ट्रक मालिक इन ट्रक में क्षमता से ज्यादा माल की ढुलाई करने से ट्रक चालकों का ट्रक पर नियंत्रण नहीं रहता। वहीं इन ट्रकों को तेज गति से चलाया जाता है, फिर भी प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है। ओवरलोड भरे ट्रकों को अधिकारी अनदेखा कर रहे हैं।